Good morning, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम Bhagyam में। और Bhagyam के भी इस खास सेगमेंट में जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड और टैरोट कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है, हम ऐसा क्या कार्य करें और ऐसे कौन से कार्य को हम करने से बचें जिससे आज के दिन को हम और भी बेहतरीन बना सकते हैं। और जो भी कोई चैलेंज या सिचुएशंस हमारी ज़िंदगी में अगर आज आ रही हैं तो किस प्रकार से हम उन्हें ओवरकम कर सकते हैं। और दोस्तों, इसके लिए जो हम 1 से लेकर 9 मूलांक तक की रीडिंग करते हैं उसमें कौन सी रीडिंग होने वाली है आपकी। अगर आपने हमारे प्रोग्राम को नया ज्वाइन किया है तो आपको एक एग्जाम्पल देके समझाना चाहूंगी कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 11 यानी कि 11, तो 1 और 1 को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 2, तो नंबर 2 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 5 जुलाई 2023 और आज की जो तारीख है नंबर 5, जिसके स्वामी हैं बुध, जो पूरी तरह से हमारे ब्रेन को, हमारे माइंड को रेजोनेट करते हैं और जिनके जो देव माने गए हैं वो माने गए हैं हमारे गणेश जी भगवान। और आप तो जानते हैं कि अपने यहाँ राजस्थान में तो किसी भी अच्छे कार्यक्रम की शुरुआत होती है तो हम गणेश जी की उपासना से ही करते हैं। और वैसे भी हर रोज़ हमें शुरुआत जो करनी चाहिए पूजा पाठ की या किसी भी अच्छे कार्य की, तो उनका नाम लेके करना चाहिए, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि वो हर प्रकार के विघ्न को हर लेते हैं। तो आइए दोस्तों, बिना देर किए हमारे कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं और जानते हैं मूलांक 1 के लिए आज हमें परमात्मा क्या गाइड कर रहे हैं 5 जुलाई 2023 के लिए। और हमें कहा जा रहा है मूलांक 1 के लिए कॉम्प्रोमाइज का कार्ड है, आपका जो लकी नंबर है वो है नंबर 6। और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षाएं नहीं रखनी है, बल्कि सबके भले के बारे में आज आपको सोचते हुए चलना है। आज के दिन कोई भी ऐसा कार्य जो है आपको महत्वपूर्ण डिसीजन नहीं लेना है, कहीं आपको पैसे का इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, कहीं पर आपको बहुत ज़्यादा जो एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी है कि आपके अनुरूप ही काम हो, क्योंकि आज ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। बिल्कुल आज नॉर्मल दिन है, नॉर्मल से भी थोड़ा सा आप डाउन एनर्जीज आपकी आज हो सकती हैं, लेकिन आज कॉम्प्रोमाइज़ की स्थिति बन रही है। अगर किसी प्रकार का वाद विवाद हुआ होगा तो किसी प्रकार से भी चीज़ें केवल आपके फेवर में नहीं होंगी, बल्कि सर्व सभी लोगों के फेवर में जो चीज़ें होंगी, सामाजिक हित में जो चीज़ें होंगी वो आप आज होने वाली है। और कहीं ना कहीं आपको अपने ईगो को एक तरफ आज रखना होगा, क्योंकि क्रोध आपको आ सकता है, तो आज उससे आपको आज बचना है विशेष तौर पर। तो क्या बात याद रखनी है, अति महत्वाकांक्षाएं नहीं करनी है, सामान्य सा दिन है, बड़े प्रेम भाव के साथ आज आप इसे स्वीकार करें। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 5 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमसे कहा जा रहा है अवेयरनेस का कार्ड है, लकी नंबर है आपका नंबर सात, और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त होगी। अचानक से आपको आज ऐसा प्रतीत होगा कि आपको कुछ चेत आ गया है, आ, या यूं कहें कि कोई व्यक्ति काफ़ी समय से भ्रम की स्थिति में हो या कंफ्यूजन में हो और अचानक से उसको उसका जवाब मिल जाए। तो कुल मिला के जो आज का दिन है वो इसी प्रकार की एनर्जी का है कि आपको बहुत सारे विषयों की सही जानकारी आपको प्राप्त हो सकती है, जिसको भी आप प्राप्त करने के लिए काफ़ी समय से आप इंतज़ार कर रहे हैं। आपका जो समय है वो परिवर्तित हो रहा है इस अवेयरनेस के साथ। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 5 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमें गाइड किया जा रहा है, वाह, the lovers का कार्ड है, आपका लकी नंबर है नंबर छः, और आपको कहा जा रहा है कि आज का दिन प्रेम प्रसंग का है। अपने प्रियजन से आपकी मुलाकात हो सकती है। कहीं ना कहीं आज अपने पार्टनर के साथ आप एक बहुत अच्छा समय व्यतीत करने वाले हैं। अगर आप मैरिड हैं तो आपको कहा जा रहा है कि अपने पार्टनर को खुश करने के लिए आपको अच्छा सा सरप्राइज आप उन्हें अवश्य दें। साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है कि जो आपकी आज लव एनर्जीज है ना, अब ये देखो पार्टनरशिप का कार्ड आया, ऑटोमेटिकली सी बात है, लवर्स का कार्ड आया तो प्रेमी प्रेमिकाओं का कार्ड है, लेकिन साथ ही साथ ये कार्ड हमें ये भी इंडिकेट कर रहा है कि आज के दिन आप अपने ऑफिस में, अपने पारिवारिक जीवन में जो भी कोई कार्य करेंगे, आपके कार्य के लोग कायल हो जाएंगे। आप इतनी खूबसूरती से, इतने प्रेम करुणा के साथ कार्य करेंगे और आपका जो व्यवहार है वो लोगों में जो है एक अजीब, एक बहुत अलग, बहुत खूबसूरत सा, मैं अजीब तो नहीं कहूँगी सॉरी, बट एक बहुत खूबसूरत सा आकर्षण जो है वो आपके प्रति आज डेवलप होगा, पैदा होगा। लोग आपकी तरफ खींचे चले आएंगे, आपके साथ काम करना चाहेंगे। तो ये सब के सब आपके लव एंड कंपैशन की एनर्जी से होगा। और ये कब बढ़ेगा? जब आप सभी को समान भाव से, प्रेम करुणा के भाव से देखेंगे। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 5 जुलाई 2023 के लिए। और हमें डिवाइन गाइड कर रहे हैं आज मूलांक चार के लिए। हमें कहा जा रहा है एग्जॉर्शन का कार्ड है, आपका लकी नंबर है नंबर नौ, और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन कार्य की अधिकता हो सकती है। ओवर थॉट प्रोसेस रखने से, ओवर थिंकिंग करने से कहीं ना कहीं आपको जो है वो नुकसान भी हो सकता है, क्योंकि उसकी जो एंजाइटी है वो आज आपके साथ दिखाई दे रही है। तो कुल मिला के आपको परमात्मा गाइड कर रहे हैं, डिवाइन आपको गाइड कर रहे हैं। क्या करना है कि आपको किसी प्रकार की टेंशन लेने से बचना है, क्योंकि टेंशन लेना किसी आ, समस्या का समाधान नहीं है, बल्कि अगर आपको किसी प्रकार से टेंशन हो रही है तो प्रॉब्लम में ना खड़े हो, बल्कि न्यूट्रल हो जाएं और देखें। देखिए, ये एक ह्यूमन नेचर है कि किसी दूसरे को हमें सलाह देनी होती है हम फटाफट दे देते हैं, किसी दूसरे को हमें समझाना होता है उसकी प्रॉब्लम के लिए हम फटाफट कर देते हैं, लेकिन खुद के लिए क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि हम खुद के लिए इतना ज़्यादा इन्वॉल्व हो चुके होते हैं उस परिस्थिति में कि हम उसके प्रॉब्लम के सिवा कुछ सोच ही नहीं पाते। तो हमें क्या करना चाहिए? सबसे आसान टेक्निक है अपने आप को न्यूट्रल भाव में रखिए और ये देखिए कि जो परिस्थिति है ये अपने साथ नहीं हो रही, किसी दूसरे के साथ हो रही है, और तब आपको उसका सही सॉल्यूशन मिलेगा। तो आज के दिन आपको प्रॉब्लम में नहीं खड़ा होना बल्कि सॉल्यूशन में खड़ा होना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 5 जुलाई 2023 के लिए। आज की तारीख भी है 5 और हम मूलांक 5 के लिए आज गाइडेंस ले रहे हैं और हमें गाइड किया जा रहा है। हम्म, एडवेंचर का कार्ड है। आपका जो लगी रंग है वो है इंद्रधनुषी रंग और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको कुछ रिस्क आप ले सकते हैं। कुल मिला के कुछ नए लोगों से मुलाकात हो सकती है, कोई नए प्रोजेक्ट आपके सामने आ सकते हैं जिनको आप नहीं जानते होंगे, तो कहीं ना कहीं भीतर एक कहते हैं ना वो थोड़ा सा एक भय और झिझक आज आपके भीतर रह सकती है, लेकिन आपको डिवाइन क्या कह रहा है, it's okay, this is a part of life कि थोड़ा बहुत एडवेंचर, थोड़ा बहुत रिस्क भी होना चाहिए, लेकिन अपनी सुरक्षा के साथ। तो कुल मिला के अपने आप को सिक्योर रखते हुए अगर आप कोई भी काम करेंगे, किसी भी नए कार्य में अगर आप हाथ डालेंगे, नए लोगों के साथ आप कनेक्ट होंगे, नए कनेक्शंस आप देखेंगे, तो उसमें आपको लाभ होगा। लेकिन अगर आपने लापरवाही से बिना सोचे समझे अगर आपने किसी भी चीज़ प्रोसेस में आप आगे बढ़ गए तो नुकसान भी लग सकता है। तो जो भी कोई काम करें वो खुद की सुरक्षा को मद्देनजर रखते हुए करें। First priority is your own protection. आइए जानते हैं मूलांक 6 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 5 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक 6 के लिए हमसे कहा जा रहा है, दो कार्ड्स आए हैं, इंटीग्रेशन एंड ट्रांसफॉर्मेशन। आपको कहा जा रहा है कि आपके जीवन में एक बदलाव आ रहा है। बदलाव का जब हम नाम सुनते हैं तो हम भयभीत हो जाते हैं, सोचते हैं पता नहीं क्या चेंज होने वाला है। बट देखा जाए तो जो भी कुछ बदल रहा है, जो भी कुछ स्वाभाविक रूप से परिवर्तन हमारी ज़िंदगी में आ रहा है, वो जो भी हो रहा है वो अच्छे के लिए हो रहा है। अभी तक जो भी हुआ उसमें भी कुछ ना कुछ अच्छा था, जो हो रहा है वो भी अच्छा हो रहा है, और जो होगा वो भी बहुत अच्छा होने वाला है, बेहतरीन होने वाला है। तो यही विचार रखना है आपको, क्योंकि आपकी ज़िंदगी में ट्रांसफॉर्मेशन पीरियड चल रहा है, कुछ बदलाव आ रहे हैं। ऐसे में परमात्मा आपसे क्या कह रहे हैं कि आपको अपनी अखंडता को बनाए रखना है। किसी भी प्रकार से अपनी एनर्जीज को, अपने थॉट प्रोसेस को नेगेटिव ना होने दें, बल्कि सहज भाव में रहें और केवल साक्षी भाव में रहें। सोचिए मत कि आप करता हैं, आप करने वाले हैं ही नहीं, बस आप ये सोचिए कराने वाला परमात्मा है, जो हो रहा है मैं उसको साक्षी भाव में देख रही हूँ। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक 7 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 5 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक 7 के लिए हमको गाइड किया जा रहा है, पेशेंस का कार्ड है, मूलांक सात का नाम हम ले रहे हैं और आपका लकी नंबर भी है नंबर सात। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन किसी भी प्रकार की हड़बड़ी ना करें, क्योंकि अगर आप कोई भी हड़बड़ी करेंगे तो वो आपका ही नुकसान कर सकती है। आज के दिन आप जितना अधिक सौम्य भाव में रहेंगे, जितना अधिक धैर्य से काम लेंगे, उतना ही आपको लाभ मिलेगा, उतने ही ज़्यादा आप टिके रहेंगे सकारात्मक भाव में, अपने एक कहते हैं ना ग्राउंडेड एंड सिक्योर्ड पोजीशन में। तो कहीं ना कहीं आज के दिन आपको पेशेंस रखना है, सही समय का इंतजार करना है। कहीं पर भी इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे, मार्केट में ना तो पैसा देंगे, ना तो फंसाएंगे और ना ही मार्केट से पैसा उठाएंगे। और एक विशेष बात, अपने माइंड में जो बहुत ज़्यादा जो आइडियाज़ घूम रहे हैं, थोड़ा सा भी आपको उसके ऊपर नियंत्रण भी रखने की आवश्यकता है। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 5 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमको कहा जा रहा है, दो कार्ड आए हैं, टोटलिटी एंड the rebel. आपका जो लकी नंबर है, नंबर है पाँच। और आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आप जो भी कोई काम करेंगे या जो भी कुछ सोचेंगे, हो सकता है कि आपके जो विरोधी हैं, आपके जो आलोचक हैं, वो आपकी आलोचना कर सकते हैं, आपको रोकने का प्रयास कर सकते हैं। लेकिन आपको ये कहा जा रहा है कि जितना ज़्यादा टोटलिटी के साथ, जितना ज़्यादा जुनून के साथ आप अपने आप को पूर्ण समर्पित करके उस काम के प्रति, चूंकि देखिए मूलांक आठ हैं आप, आप कर्म योगी हैं, आप कर्म पे विश्वास करते हैं, तो कहीं ना कहीं जितना ज़्यादा पॉजिटिव आपका कर्म रहने वाला है, जितना ज़्यादा आप अखंड रहने वाले हैं, आप अपनी जगह से नहीं डिगेंगे, अपने थॉट प्रोसेस पे आप अडिग रहेंगे, तो आपके सामने सबको झुकना पड़ेगा। आप अपने शत्रुओं को परास्त कर सकते हैं, अपने आलोचकों, आलोचकों का मुंह बंद कर सकते हैं अपने काम के जरिए, क्योंकि आपके पास बहुत अच्छी क्वालिटीज हैं अपने कार्य को पूरा करने की। तो आपको डिवाइन क्या कह रहे हैं, थोड़े से रिबेलियस हो जाइए, थोड़े से विरोधी आप स्वभाव अपना कर लीजिए और साथ ही साथ जो भी कोई काम करना चाहते हैं पूरी तरह से आप उसके ऊपर लग जाइए। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 5 जुलाई 2023 के लिए। और हमें गाइड किया जा रहा है मूलांक नौ के लिए मेच्योरिटी का कार्ड है और बहुत अच्छा कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन कहीं ना कहीं आपका जो व्यवहार है, आपका जो एक कार्य करने का और बातचीत का जो आपका तरीका है, लोग उससे प्रभावित होंगे, कहीं ना कहीं आपसे सलाह मशवरा लेने आ सकते हैं। आज आप बहुत मैच्योर फील करेंगे अपने भीतर। देखिए दोस्तों, वास्तविकता में मैच्योरिटी क्या है? मैच्योरिटी वो है कि जब आप दूसरे की परिस्थिति को आप महसूस करने लग जाते हैं, समझने लग जाते हैं, दूसरे की कष्ट को, दूसरे की परेशानी को जब आप महसूस कर पाते हैं, आप उसकी प्रॉब्लम को, उसने आपके साथ गलत व्यवहार भी किया होता है ना, तब भी पता नहीं क्यों आप उसे माफ़ कर देते हैं, क्योंकि आपको लगता है कि वो जिस तरह की परिस्थिति में है, अगर आप होते तो शायद आप भी ऐसा ही करते। तो कहीं ना कहीं अगर आप इन सब चीज़ों को अंडरस्टैंड कर पा रहे हैं तो यही वास्तविक आध्यात्म है और यही वास्तविक मैच्योरिटी भी है। तो आपको क्या करना है, आपको आज एक मैच्योर बिहेव करना है, आपको सोच समझ के सारे काम करने हैं, आपको किसी भी कार्य में हड़बड़ी नहीं करनी है। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं कि आप हमेशा खुश रहें, आप हमेशा स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो यहाँ दिए नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bhagyam में। मैं हूँ पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के panchang की। आज दिनांक है 5 जुलाई सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। श्रावण मास है, कृष्ण पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि द्वितीया है और आज का वार है बुधवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो श्रवण नक्षत्र पूरे दिन और रात्रि दो बज के छप्पन मिनट तक है, आगे धनिष्ठा नक्षत्र रहेगा। योग विषकुंभ है और योग की दृष्टि से आज का दिन शुभ नहीं है, तो किसी प्रकार की कोई बिजनेस डील करने वाले थे, रिश्ते की बात चला रहे थे, तो आज आप रुक जाइए। करण गर है सुबह दस बज के तीन मिनट तक, आगे वणिज करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के अट्ठाईस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के बाईस मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर बारह से डेढ़ बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज बुधवार होने से मान्य नहीं है। दिन में दो बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये हैं ग्यारह बज के सत्तावन मिनट दिन में और बारह बज के तिरपन मिनट दोपहर में। आज का दिशा शूल दर्शकों उत्तर दिशा में है, तो पहली कोशिश तो ये करें कि उत्तर दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन जाना बहुत जरूरी है, अनिवार्य यात्रा है, तो इसका परिहार करके निकलें। परिहार बहुत सरल है कि उत्तर की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा मूंग या धनिया खा के पहले पांच कदम पीछे चलिए और जब ये सारी प्रक्रिया आप करें तो भगवान श्री राम या अपने अपने इष्ट का हृदय में ध्यान कीजिए, उनसे प्रार्थना कीजिए कि दिशाशूल की तरफ जा रहा हूं, मेरी रक्षा करना और यात्रा मंगल में बना देना। आप ऐसा करते हैं यानी ये उपाय और प्रार्थना, तो निश्चित रूप से यात्रा बहुत ही सुंदर रहती है और दिशाशूल आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं करता। आज का शुभ समय दर्शकों यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह सात बज के तीस मिनट से लेकर सुबह आठ बज के पचपन मिनट, फिर सुबह दस बज के पैंतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजे तक और फिर दोपहर बाद चार बजे से लेकर शाम सात बज के पंद्रह मिनट तक। ये तीनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ है, योग कारक है। तो कोई अच्छे एफर्ट्स करने हैं, आज कुछ अच्छे काम कर रहे हैं, तो इन समय का ध्यान रखते हुए करें तो सफलता के चांसेस ज्यादा रहेंगे।
आज की चंद्र राशि दर्शकों मकर है, यानी चंद्रमा मकर राशि से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का ये दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों को अपने सीनियर से मिलेगा समर्थन और कैरियर होगा स्टेबल। वृष राशि वालों को आध्यात्मिक अभिरुचि बहुत अधिक रहेगी और यात्रा के विचार आ सकते हैं। वहीं मिथुन राशि वालों के लिए सावधानी बनाए रखने का दिन है। वाहन इत्यादि ठीक से चलाएं, सावधानी से चलाएं। और कर्क राशि वाले अपने वैवाहिक जीवन में कुछ छोटे मोटे मनमुटाव विवाद देख सकते हैं। सिंह राशि वालों को शत्रु बाधा परेशान कर सकती है, हालांकि आपका बिगड़ेगा कुछ भी नहीं। और कन्या राशि वाले छात्र छात्राओं को भविष्य को लेकर मिलेगी अच्छी गाइडेंस। और तुला राशि वालों को हृदय से संबंधित समस्या और भावनात्मक पीड़ा हो सकती है, यानी इमोशनल टर्मोइल आपके साथ हो सकता है। वृश्चिक राशि वालों के पराक्रम में, प्रभाव में वृद्धि होती हुई दिख रही है। वहीं धनु राशि वाले ध्यान रखें कि आज कोई ऐसी बात आपके मुंह से ना निकल जाए जो सामाजिक प्रतिष्ठा को हानि पहुंचा दे। और मकर राशि वालों को आज आत्मविश्वास की कमी महसूस होगी, लेकिन जीवन साथी का साथ और उसका उपस्थित रहना, सपोर्ट सिस्टम रहना आपको हिम्मत देगा। कुंभ राशि वाले जो मशीनरी या वाहन से जुड़े व्यवसाय में हैं, आज व्यापार में सावधानी रखें। और मीन राशि वाले किसी ठोस व्यापार के बारे में प्लानिंग करेंगे जो उनकी लाइफ को, उनकी इकोनॉमिक फाइनेंशियल कंडीशन को स्टेबल कर देगी। दर्शकों, अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को जागृत करेगी, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुंदर और सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, भगवान बुद्ध को मध्यम मार्ग का प्रणेता माना जाता है, यानी उन्होंने अतिवाद से किनारा किया और बीच का सरल साधना मार्ग आम जनमानस को दिया। ये उनके स्वयं के साधना काल में घटित घटना का परिणाम था, जब वो भूखे प्यासे तप करके लगभग जर्जर हो चुके शरीर से मरने ही वाले थे, तो एक जल भरने जा रही कन्या के गीत के स्वर उन्हें सुनाई दिए, जिसके बोल इस प्रकार थे कि वीणा के तार को अधिक खींच देंगे तो वो टूट जाएंगे और ढीले छोड़ देंगे तो उनमें स्वर यानी संगीत उत्पन्न नहीं होगा, इसलिए मध्यमा कसे तो सुंदर संगीत प्राप्त होगा। अब यही जीवन का सूत्र है कि अतिवाद से बचें और बैलेंस बनाए रखें। बुद्ध से लगभग ढाई हजार वर्ष पहले परमात्मा श्री कृष्ण ने यही बात साधना योग के विषय में यूं कही थी कि युक्ताहार विहारस्य युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्त स्वप्नाव बोधस्य योगो भवति दुखा। यानी कि दुखों का अंत करने में सक्षम योग उन्हीं से हो पाता है जो उचित आहार विहार करते हैं, उचित श्रम करते हैं, उचित निद्रा यानी समय पे सोना, समय पे जागना, देह की आवश्यकता के अनुसार, ऋतु के अनुसार भोजन करना। जो एकदम भूखा रहे, जो बिल्कुल ना सोए, उससे भी साधन तत्व नहीं मिलेगा, और जो भोग की अति करे वो भी साधना की सोच ही नहीं सकता। इसलिए मध्यम मार्ग का बहुत बड़ा महत्व है। यही आज की इस ज्ञान चर्चा का सार है।
अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सारी समस्याओं के सरल समाधान कर देते हैं, जिन्हें करके आप अड़चनों को, अपनी असफलता को जीवन में बहुत पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से, कॉन्फिडेंस से और बहुत ही तेज गति से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन लोगों का जन्मदिन है, आप सभी लोग आज भगवान शिव जी पर धतूरे के फल अर्पित करें, गुलाब के फूल, मोगरे के फूल अर्पित करें और फिर 27 माला श्रीम बीज की जाप करें, यानी शिवालय में बैठकर श्रीम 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 इस प्रकार से 27 माला का जाप करें। फिर दोपहर बाद 4 बजे किसी गौशाला में उबले हुए मूंग और देसी खांड इनको मिलाकर गौ माता को खिलाकर आएं। तो आने वाला वर्ष बहुत ही सुंदर, बहुत ही योगकारक बीतेगा, ईश्वरीय अनुकंपा के साथ बीतेगा, इसमें कोई भी संदेह नहीं। ऐसे दर्शकों, जिन लोगों की जन्म पत्रिका में बुध पीड़ित है या कम्युनिकेशन स्किल्स, लेखन जिनका अच्छा नहीं है, वाणी में दोष है, अटक अटक के बोलते हैं या झिझक है या फिर ऐसा कुछ ना कुछ समस्या बनी रहती है कि आप अपने विचार रखने में सक्षम नहीं है, तो ऐसे सभी जन आज भगवान शिव जी की कृपा से अपना बुध ग्रह जन्म पत्रिका का अनुकूल कर सकते हैं। इसके लिए करना यह है कि आज आप मूंग, हरा वस्त्र, 27 त्रिदल बिल्वपत्र और विजया लेकर शिवालय जाएं। सबसे पहले जल द्वारा स्नान करवाएं शिवलिंग पर और फिर मूंग विजया अर्पित करें और एक एक करके बिल्व पत्र को अर्पित करते जाएं और प्रत्येक बिल्व पत्र के साथ 4 बार इस मंत्र का आपको उच्चारण करना है। मंत्र इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। प्रियंगु कलिका श्यामम रूपेण प्रतिमम बुधम सौम्यम सौम्य गुणोपेतम बुधम तम प्रणमाम्यहम। अब इस मंत्र को फिर से समझते हैं। प्रियंगु कलिका श्यामम रूपेण प्रतिमम बुधम सौम्यम सौम्य गुणोपेतम बुधम तम प्रणमाम्यहम। इस प्रकार से आपको इसको जप करना है और फिर ये बिल्वपत्र शिवजी पर अर्पित करना है। इस प्रकार से 27 बार आप करेंगे इनको और फिर भगवती को यानी माता पार्वती को हरा वस्त्र अर्पित करें, भोग प्रसाद धूप दीप से उनकी पूजन करें और 27 माला आप वहां मंदिर में बैठकर इस विशेष मंत्र की करें। मंत्र है ओम बम बुद्धाय नमः, ओम बम बुधाय नमः। इस प्रकार से आपको 27 माला का जाप करना है। आज ही के दिन से आपको बुद्धि, ज्ञान, शिक्षा में लाभ मिलेगा। चर्म रोगों में, दांतों से संबंधित समस्याओं में, नाक कान के रोगों में आपको आराम आएगा। यानी कुल मिला के आपकी जन्म पत्रिका के जो बुध ग्रह हैं वो बिल्कुल बैलेंस हो जाएंगे, उनके आपको अच्छे परिणाम मिलने लगेंगे, दुष्परिणामों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। ऐसे दर्शकों, जिन लोगों की कोई मनोकामना बहुत दिन से चली आ रही हो लेकिन उसके पूरे होने के कहीं कोई आसार नहीं नजर आ रहे हो, तो ऐसे में आपको चाहिए कि आशुतोष भगवान भैरवनाथ जी की शरण लें और उनसे अपनी पीड़ा कहें, अपनी मनोकामना कहें, वो निश्चित रूप से पूरी करते हैं। इसके लिए आज आप एक विशिष्ट उपाय करें। आपको ध्यान से समझना है इस उपाय को। इस उपाय के लिए कुछ सामग्री चाहिए। इसमें चाहिए 4 चम्मच सौंफ, 2 चम्मच लौंग इलायची, दोनों को पीसकर बनाया हुआ पाउडर, और इनको मिलाएं 1 किलो आटे में, और पाव भर यानी 250 ग्राम देसी खांड, और फिर इतना पानी मिला लें कि इन सारी सामग्री को आटा गूंथा जा सके।
अब इस आटे से सिर्फ एक बड़ा रोट बनाना है आपको, यानी एक बड़ा रोट बनेगा इसका, जो रोटी से बड़ा होता है एक ही बनेगा। और जब ये रोट बन जाए तो उसमें थोड़ा सा सरसों का तेल इस पर चुपड़ दें और रोट के ठीक बीचों बीच सिंदूर से एक तिलक कर दें। अब भगवान भैरव जी के मंदिर जाकर भगवान को धूप दीप अर्पित करके ये रोट भगवान के सामने अर्पित करें और 11 पाठ भैरव नामावली के, यानी कि अष्टोत्तर शत नाम स्तोत्र के करें और उनसे अपनी मनोकामना कहें। फिर ये रोट लेकर इसके टुकड़े वहीं मंदिर में बैठ के करने हैं। तिलक वाला एक जो टुकड़ा है वो सबसे पहले एक श्वान को खिला दीजिए जो नीचे मंदिर से उतरता ही मिले, और फिर एक बड़ा टुकड़ा पीपल के वृक्ष की जड़ में दबा दीजिए और बाकी जो छोटे-छोटे टुकड़े हैं उनको एक एक करके श्वानों को खिलाते आइए और अपने घर आ जाइए। लेकिन एक टुकड़ा आपको बचा के रखना है जिसे घर लाकर एक लाल वस्त्र में लपेटकर कहीं सुरक्षित स्थान पर रख दें। निश्चित रूप से दर्शकों, निश्चित रूप से आपकी मनोकामना सिद्ध हो जाएगी, इसमें रत्ती भर भी संदेह नहीं। अच्छे काम के लिए, अच्छे मनोरथ के लिए इसका प्रयोग करें तो भगवान भैरवनाथ बहुत ही प्रसन्न भी होते हैं। तो ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपके बुध ग्रह को ठीक करेंगे, मनोकामनाएं पूरी करेंगे, समस्याओं से आपको बाहर लाएंगे। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारी दर्शक रश्मि राठी जी की अजमेर से। 26 सितंबर सन 2000 का इनका जन्म है, सुबह नौ बज के तेईस मिनट का। प्रश्न किया है, कैरियर किस क्षेत्र में हो? देखिए रश्मि जी, आपके लग्न में स्वराशि का शुक्र है बुध के साथ, एकादश में लक्ष्मी योग युक्त मंगल चंद्रमा है और नवमांश कुंडली में जो आपके ग्रह हैं उनकी स्थिति का आकलन बहुत ही अच्छा है। तो ये सब चीजें ये दर्शा रही है कि आप बैंकिंग, फाइनेंस, सीए, सीएस या एमबीए जैसे क्षेत्र में अपना कैरियर बनाएंगी और बहुत अच्छा कैरियर बनाएंगी। आपको शनि के 7 गुना जाप अवश्य करवा लेने चाहिए ताकि अध्ययन जो आप कर रही हैं या जो आपकी एजुकेशन रही है, डिग्री है, उसका पूरा पूरा लाभ आपको मिले और कहीं भी जीवन में निर्णय लेने में आपसे किसी प्रकार की चूक ना हो जाए। या आप कर लेंगी तो भविष्य बहुत ही उज्जवल है। आज की दूसरी जन्म पत्रिका हमारे पास आई है हमारे दर्शक विकास गुजर जी की करौली से। 12 फरवरी सन 1999 का इनका जन्म है, दोपहर एक बज के पंद्रह मिनट का। विकास जी ने पूछा है कि सरकारी नौकरी का योग बताइए। देखिए विकास जी, आपके शिक्षा के क्षेत्र में या बैंक के क्षेत्र में आपको प्रयास करना चाहिए। पत्रिका में भाग्य का मालिक शनि नीच राशि में, तो आप शनि के 7 गुना जाप अवश्य करवाइए और एक नीलम पहन लीजिए, तभी आपका करियर सही तरीके से ट्रैक पर आएगा और सेटल हो पाएगा। इसके अलावा आपको सूर्य केतु का ग्रहण दोष का शांति भी करवा लेनी चाहिए, वरना आपकी जो नौकरी लगेगी उसमें अनावश्यक विलंब भी होंगे और नौकरी लगने के बाद किसी भी प्रकार की विभागीय जांच में आप फंस सकते हैं। नवंबर सन 2023 के बाद से आपकी नौकरी लगने के प्रबल योग शुरू हो जाएंगे जो सितंबर 2024 तक चलेंगे। तो आप अच्छे से मन लगा के मेहनत कीजिए, साल भर के अंदर अंदर आपकी जॉब लग जाएगी।
तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए उपायों को सही विधि से करके, सटीक समय पर करके और अटूट श्रद्धा से करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया उसे अपने जीवन में उतारेंगे, जिससे धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण हो और आपकी मनोकामना पूर्ति अवश्य हो। साथ ही एक निवेदन है कि इस श्रावण मास में वृक्षारोपण अधिक से अधिक संख्या में आप अवश्य कीजिए। इसे चाहे हमारे द्वारा बताए जाने वाले उपायों की दक्षिणा समझ लीजिए, लेकिन साक्षात प्रकट प्रकृति भगवती की सेवा अवश्य कीजिए। आप कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।